Welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों आज की इस क्लास हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 6.2। ओके, 6.1 कंप्लीट हो चुका है and hope everything is clear. जो प्रॉपर्टीज़ हमने 6.1 में आ, पढ़ी थी वो आपने दिमाग में रखनी है, और अभी जो प्रॉपर्टीज़ हम पढ़ेंगे बिकॉज एक्सरसाइज 6.2 से पहले कुछ प्रॉपर्टीज़ हम डिस्कस करेंगे पैरेलल लाइंस की, जो कि हम क्लास 8 में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बट वो प्रॉपर्टीज़ हमें आनी चाहिए तभी जाके ये सारे क्वेश्चंस हमसे सॉल्व होंगे। ठीक है, तो कुछ जल्दी जल्दी हम प्रॉपर्टीज़ वगैरह डिस्कस कर लेते हैं, फिर आएँगे एक्सरसाइज में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज की class with properties of parallel lines. Suppose कीजिए आपके पास एक पेयर ऑफ पैरेलल लाइंस है, एक लाइन मैंने ये प्लॉट की, मान लेते हैं इस लाइन को एल मान लेता हूँ मैं, ठीक है, और इसके पैरेलल मैंने एक लाइन ड्रॉ की जो कि इसके पैरेलल है, ठीक है, इस लाइन का नाम दे दिया एम। ओके, एल और एम आपस में क्या है, पैरेलल है। और एक तीसरी लाइन प्लॉट कर दी, ये तीसरी लाइन ये प्लॉट कर दी मैंने, जो दोनों लाइनों को काटे, दोनों लाइनों को इंटरसेक्ट करे। ठीक है, तो दोनों लाइन को इंटरसेक्ट करने वाली जो लाइन होगी इसको बोलते हैं ट्रांसवर्सल, और इस लाइन का नाम हमने दे दिया एन। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ एंगल्स जो बने इनका नाम हम लिख देते हैं। यहाँ पे एट एंगल्स बने, तो सबसे पहले इस एंगल को तो मैं एंगल वन नाम दे देता हूँ। ठीक है, ये जो आपका एंगल बना है एंगल वन, इस तरफ वाला एंगल टू, फिर एंगल थ्री ये हो गया, एंगल फोर ये हो गया, angle five, angle six, angle seven और एंगल एट। यहाँ पे एट एंगल्स बने हुए हैं और इनमें रिलेशन होता है। ठीक है, मीन्स यहाँ पे जैसे हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की बात करते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स की बात करेंगे, अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स की बात करेंगे या वर्टिकली अपोजिट एंगल्स की बात करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें आपने यहाँ पे देखनी है। ठीक है, अगर दो लाइंस पैरेलल होती हैं तो उनमें कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो बनते हैं वो इक्वल होते हैं। अभी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, तो यहाँ पे जितने भी एंगल्स हैं, जितने भी एंगल्स यहाँ पे बने हुए हैं, हर किसी एंगल का एक कॉरस्पॉन्डिंग पेयर ऑफ एंगल जरूर होगा। ठीक है, जैसे अगर मैं टू की बात करूँ तो टू के लिए कॉरस्पॉन्डिंग पेयर ऑफ एंगल हो गया इसका सिक्स, मीन्स टू और सिक्स आपस में क्या होंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स होंगे, और ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएँगे अगर लाइंस पैरेलल होंगी तो। तो लाइंस तो यहाँ पैरेलल हैं, एल और एम पैरेलल हैं, तो एंगल टू और एंगल सिक्स इक्वल हो जाएँगे। अब ये इसकी पहचान कैसे करेंगे आप, इसकी पहचान करने के लिए आपने ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ देखने हैं। जैसे अब यह ट्रांसवर्सल आपका एन है यहाँ पे, तो इस लाइन के बाईं तरफ देखिए, बाईं तरफ में एंगल टू है और बाईं तरफ में एंगल सिक्स भी है, बट केवल एक बीच में एंगल छोड़ दिया गया है। टू और सिक्स में, टू और सिक्स के बीच में ये एंगल थ्री हमने छोड़ दिया है। दैट मीन्स टू का जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बना वो टू जिस तरफ है ट्रांसवर्सल के उसी तरफ है, बीच में एक एंगल छोड़ते हुए। ठीक है, अगर मैं एंगल थ्री की बात करूं एंगल थ्री के लिए इसका जो है कॉरस्पॉन्डिंग क्या बनेगा, वो भी इसी तरफ बनेगा। मीन्स ये आपका ट्रांसवर्सल के बाईं तरफ है तो बीच में एक एंगल छोड़ दीजिए, तो बीच में इस सिक्स को हमने छोड़ दिया तो नीचे में सेवन आ गया, तो थ्री का जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बनेगा वो बनेगा सेवन, और ये इक्वल हो जाएंगे क्योंकि लाइंस पैरेलल हैं। ओके, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स में कि एंगल टू का जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल था वो था एंगल सिक्स, ये इक्वल होंगे। ठीक है, अगर ये इक्वल तभी होंगे जब लाइंस पैरेलल होंगी। ओके, और एंगल थ्री के लिए कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो गया एंगल सेवन, और वैसे अगर हम दाईं तरफ में जाएं ट्रांसवर्सल के तो एंगल वन के लिए कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा एंगल फाइव, बीच में फोर को हमने छोड़ दिया है, तो angle one will be equal to angle five. Okay, और एंगल फोर के लिए कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा एंगल एट, तो angle four will be equal to angle eight. Okay, ये सारी तो बात हो गई किसकी, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की। कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ये सारी चीज़ें आपने दिमाग में रखनी। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर कहीं पर भी आपके दो लाइंस पैरेलल हैं तो वहाँ पे जो है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो बनेंगे वो हमेशा इक्वल बनेंगे। एक चीज़ तो ये दिमाग में रखनी है। और दूसरी चीज़ हमने दिमाग में क्या रखनी है, अगर बाई चांस अगर एक पेयर भी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स का इक्वल हो जाए, ठीक है, और लाइंस के बारे में आपको मालूम नहीं है कि एल और एम जो है आपस में कैसी लाइनें हैं। अगर सपोज कीजिए मुझे केवल इतना मालूम है कि एंगल टू जो है एंगल सिक्स के बराबर है यहाँ पे, तो एंगल टू और एंगल सिक्स आपस में कैसे एंगल्स हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स अगर इक्वल हो गए एक भी पेयर, तो उस केस में हम कहेंगे कि लाइन जो है पैरेलल होंगे। मीन्स इसका जस्ट उल्टा, अगर लाइन पैरेलल आपको दिया नहीं है कि लाइन पैरेलल है या नहीं है, केवल आपको इतना मालूम है कि एंगल टू एंगल सिक्स के बराबर है, तो उस केस में आप कह देंगे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स अगर इक्वल हो रहे हैं एक भी पेयर, तो लाइंस को पैरेलल होना पड़ेगा, एल जो है एम के पैरेलल होगा। ओके, पहली चीज़ तो ये हो गई कॉरस्पॉन्डिंग वाली बात हमने कर ली है। अब बात करते हैं हम अल्टरनेट। अल्टरनेट में दो चीज़ें हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स और अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स। अगर हम अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स की बात करें तो अल्टरनेट से पहले इंटीरियर एंगल्स को समझिए आप, ठीक है। तो यहाँ पे दो लाइंस आपको दिख रही हैं, एल और एम, जो कि आपस में पैरेलल हैं, ठीक है, और इनके अंदर की तरफ जो एंगल्स बने हुए हैं, अंदर की तरफ जो एंगल्स बने हैं थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, ये एल और एम के अंदर की तरफ बने हुए हैं ये चारों एंगल, तो ये सारे के सारे इंटीरियर एंगल्स हो गए। ओके, फिर अल्टरनेट की बात करें तो यहाँ हर किसी इंटीरियर एंगल का जो है एक पेयर जो है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बनेगा। जैसे एंगल थ्री है यहाँ पे, तो एंगल थ्री के लिए अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बनेगा एंगल फाइव। अगर थ्री जो है ट्रांसवर्सल के बाईं तरफ है, जाहिर सी बात है बाईं तरफ ही है थ्री, तो इसका जो अल्टरनेट इंटीरियर बनेगा वो दाईं तरफ बनेगा बट अल्टरनेट में बनेगा, ठीक है, मीन्स नीचे की तरफ बनेगा। थ्री ऊपर की तरफ है तो ये नीचे की तरफ, अगर थ्री नीचे की तरफ होता है तो ये ऊपर की तरफ बनता, लेकिन अपोजिट तरफ होनी चाहिए ट्रांसवर्सल की, ठीक है। तो वैसे एंगल फोर के लिए जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बनेगा, एंगल फोर ऊपर की तरफ है तो एंगल इसका जो है नीचे की तरफ होना चाहिए, बट ट्रांसवर्सल के उस तरफ होना चाहिए, मीन्स बाईं तरफ होना चाहिए। फोर दाईं तरफ है तो इसका जो अल्टरनेट है वो फोर दाईं तरफ है तो ये इसका अल्टरनेट बाईं तरफ होना चाहिए, वो भी नीचे की ओर, क्योंकि फोर ऊपर है तो ये सिक्स इसका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे हम कह सकते हैं angle three will be equal to angle five और angle four will be equal to angle six, ठीक है। Angle four will be equal to angle six, ये हो गया alternate, alternate interior angles, alternate interior angles. Okay, hope this is clear. अगर लाइंस पैरेलल होंगे तो यहाँ तो लाइंस पैरेलल थे, जो शुरू में हमने कहा था कि लाइंस पैरेलल थे तो इनके अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स जरूर इक्वल होंगे। मीन्स एंगल थ्री एंगल फाइव के बराबर होगा और एंगल फोर एंगल सिक्स के बराबर होगा ही होगा। ओके, ये चीज़ें तो क्लियर हो गई। और इसका उल्टा भी हो गया। अगर आपको मालूम है कि लाइंस पैरेलल, लाइंस के बारे में कुछ मालूम नहीं है कि एल और एम कैसी लाइन है, पैरेलल लाइन है या नहीं है, अगर आपको केवल इतना मालूम है कि एक pair of alternate interior angles equal है, जैसे एंगल थ्री एंगल फाइव के बराबर है, अगर आपको इतना ही मालूम है एंगल थ्री जो है एंगल फाइव के बराबर है, तो आपने देखा कि एंगल थ्री और एंगल फाइव कैसे एंगल हैं, तो हमने देखा कि angle three angle five alternate interior angles हैं। अगर इन अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स का एक भी पेयर इक्वल आ गया तो उस केस में भी हम ये निष्कर्ष निकालेंगे कि जो लाइंस हैं एल और एम वो पैरेलल होंगी, उनको पैरेलल होना पड़ेगा। ओके, वैसे ही बात होती है अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम एक्सटीरियर एंगल्स की बात करें तो अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स में यहाँ पर आ गए angle two, one, eight and seven, ये हो गए आपके अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स। ओके, तो इनकी बात अभी करते हैं हम लोग। अब देखा आपने angle one, angle two, angle seven और एंगल एट, ये जो है एक्सटीरियर एंगल्स हैं। अगर हम अल्टरनेट की बात करें, अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स में पेयर की बात करें यहाँ पे, तो एंगल टू के लिए, एंगल टू के लिए एंगल एट जो है अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल बनेगा, ये दोनों इक्वल होंगे। और in the same manner angle one और एंगल सेवन आपस में इक्वल हो जाएँगे अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं angle two is equal to angle eight. अब इसको पहचान करना तो आप खुद ही कर सकते हैं, अल्टरनेट वही बात है, एंगल टू अगर ट्रांसवर्सल की बाईं तरफ है तो एंगल एट जो है जस्ट उल्टी तरफ में और नीचे की तरफ में आप देख ही रहोगे, ठीक है। तो ये दोनों अल्टरनेट हो गए और साथ में एक्सटीरियर भी हो गए। तो angle two is equal to angle eight and angle one will be equal to angle seven. Okay, ये हो गए अल्टरनेट Exterior angles. Okay, alternate interior angles तो क्लियर हो गया था आप लोगों का, इसके साथ अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। ओके, अब इसके बाद जो अगला टॉपिक आता है आपका इसमें वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, तो यहाँ पर आप वैसे ही एक रैंडमली देख सकते हैं। ओके, एंगल वन जो है एंगल थ्री के बराबर होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल में, एंगल टू जो है एंगल फोर के बराबर होगा, एंगल सिक्स एंगल एट के बराबर होगा, एंगल फाइव एंगल सेवन के बराबर होगा। ये तो वर्टिकल वर्टिकली अपोजिट एंगल्स की हमने बात की, इससे पहले हमने ये डिस्कस कर ही लिया था। ओके, अब बात करते हैं को इंटीरियर एंगल्स की। ठीक है, को इंटीरियर एंगल्स, तो यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी होती है, अगर दो लाइंस पैरेलल हैं तो वहाँ पे जो को इंटीरियर एंगल्स बनेंगे उनका सम 180 डिग्री के बराबर बनेगा। तो इंटीरियर एंगल्स तो हमने इससे पहले डिस्कस किया था कि एंगल थ्री, एंगल फोर, एंगल फाइव और एंगल सिक्स इंटीरियर एंगल्स हैं। अब को इंटीरियर वाली बात क्या होगी, ऐसे एंगल्स जो इंटीरियर भी हो और ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ हो। मीन्स यहाँ पे देखिए थ्री और सिक्स जो हैं आपस में जो हैं, मीन्स थ्री और सिक्स इंटीरियर एंगल्स भी हैं और ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ है, बाईं तरफ को आप देख रहे होंगे। तो angle three plus angle six will be equal to one eighty degree. तो यहाँ पे प्रॉपर्टी आ गई sum of co interior angles is always 180 degree if lines are parallel. ठीक है, और एंगल फोर और एंगल फाइव का जो सम बनेगा ये भी आपस में को इंटीरियर एंगल्स हो गई, angle four plus angle five will be equal to 180 degree if lines are parallel. तो यहाँ एल और एम पैरेलल हैं तो को इंटीरियर एंगल्स का सम भी 180 डिग्री के बराबर आएगा। ओके, अगर आपको मालूम है कि लाइंस पैरेलल नहीं है, सॉरी लाइंस के बारे में कुछ मालूम नहीं है आप लोगों को कि पैरेलल है या नहीं है, अगर आपको ये मालूम है कि को इंटीरियर एंगल्स का कोई भी पेयर का सम जो है 180 डिग्री के बराबर आ रहा है, तो उस केस में आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि लाइंस जो है पैरेलल होंगे, आपस में पैरेलल उनको होना पड़ेगा। ठीक है, अगर मुझे इतना ही मालूम होता कि एंगल थ्री और एंगल सिक्स जो है 180 डिग्री, इनका जो सम है 180 डिग्री के बराबर है, इतना ही मालूम होने पे मैं कह सकता हूँ यहाँ पे, अब मैंने ये दिमाग लगाया कि ये तो को इंटीरियर एंगल्स है और इनका सम 180 डिग्री के बराबर है, अगर ऐसा है तो उस केस में हम कह देंगे कि लाइन को पैरेलल होना पड़ेगा, लाइंस पैरेलल होंगे, that means line L और लाइन एम पैरेलल होंगे। ओके, जस्ट उल्टा वाली बात है, इसका जस्ट कन्वर्स। ओके, इसके साथ और एक लास्ट हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर दो लाइंस आपस में पैरेलल हैं, ठीक है, जैसे दो लाइन आपस में पैरेलल हैं, लाइन एल और लाइन एम आपस में पैरेलल हैं, ठीक है, और मैंने एक और लाइन बना दी, ये तीसरी मान लेते हैं इसको एन लाइन मान लेता हूँ, और मैंने कहा कि एम जो है एन के पैरेलल है, ठीक है, लाइन एल जो था पैरेलल था एम के, और एम जो एन जो लाइन है वो एम के पैरेलल है, ठीक है, M is parallel to N. तो इस केस में हम ये कह सकते हैं कि तीनों लाइनें आपस में पैरेलल होंगी। ठीक है, line L is parallel to line M is parallel to line N.
अगर दो लाइनें एक दूसरे के साथ पैरेलल हैं, ठीक है, अगर उनमें से एक भी लाइन अगर किसी तीसरी लाइन के साथ पैरेलल हो जाए तो वो तीनों भी आपस में क्या हो जाते हैं, पैरेलल हो जाते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हमने दिमाग में रखनी है। बाकी exterior angle property, angle sum property, ये सारी चीज़ें तो आपके दिमाग में ऑलरेडी होनी चाहिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं exercise with all these things. पहला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आज की क्लास में, फिर rest of the questions will keep discussing in the next classes. Okay, तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए। क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे आप, in figure 6.28 find the values of x and y, then show that A B is parallel to C D. ठीक है, तो एक्स और वाई की हमने वैल्यूज़ निकालनी है, उसके बाद प्रूव करना है कि A B is parallel to C D. तो सिंपल सा आपका है ये। अगर हम देखें एक्स और वाई की वैल्यू तो सीधे निकल जाएगी। अब यहाँ पे देखें तो 50 डिग्री प्लस एक्स, क्योंकि यहाँ पे जो आप देख रहे होंगे 50 डिग्री और एक्स ये आपस में क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं। ठीक है, तो लीनियर पेयर से इन दोनों का सम जो आएगा 180 डिग्री के बराबर आ जाएगा। बाई लीनियर पेयर हमने लिख दिया यहाँ, by L P linear pair, 50 degree plus x equal to 180 degree, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी 180 डिग्री माइनस 50 डिग्री, तो कितना आ जाएगा 180 माइनस 50, 130 डिग्री। और वैसे ही आप y की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो y और 130 आपस में क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, तो y will be equal to 130 degree, y की वैल्यू 130 के बराबर आ जाएगी। फिगर में देखिए आप लोग, और ये आपस में कौन से एंगल्स हो गए, vertically opposite angles, vertically opposite angles. Okay, short में लिख दिया ये। तो यहाँ से एक निष्कर्ष ये निकला कि x की वैल्यू जो थी वो भी 130 डिग्री आई और y की वैल्यू भी 130 डिग्री I, that means दोनों आपस में इक्वल हो गए। This implies that x is equal to y. अगर दोनों 130 डिग्री हैं तो दोनों इक्वल हो गए। अगर दोनों इक्वल हैं तो यहाँ पे x को देखिए कहाँ पे है और y कहाँ पे है, तो x और y जो है आपस में इक्वल हैं और दोनों कैसे एंगल्स हैं, अभी हमने डिस्कस किया था x और y जो है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। तो here x and y are alternate, alternate interior angles, alternate interior angles, alternate interior angles के साथ साथ इक्वल भी हैं, and at the same time, at the same time they are, they are equal to each other, एक दूसरे के साथ इक्वल भी हैं, ठीक है, ईच अदर। अगर हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, अगर हमने कहा था एक भी पेयर अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स का इक्वल हो जाए तो उस केस में हम मानेंगे कि लाइंस पैरेलल होंगे। तो ये किसके अकॉर्डिंग अल्टरनेट बने, ये दो लाइंस जो आपकी बनी हुई ए बी और सी डी, ए बी और सी डी के अकॉर्डिंग ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बने हैं, तो ए बी और सी डी को पैरेलल होना पड़ेगा। So therefore A B will be parallel to C D. Okay, hope this is clear. तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था आपका। In the next classes, means next class में हम क्वेश्चंस जो है डिस्कस करते रहेंगे आहिस्ते आहिस्ते। ओके, सो आज की क्लास में इतना ही। Thank you for today's class.